हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Guy de maupassant द्वारा जो लिखी गई कहानी है उसकी एक्सप्लेनेशन बताएंगे और साथ में इस चैप्टर के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को अगर आपने subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें और बेल का आइकन भी ऑन कर लें ताकि जो भी नए अपडेट्स हों वो आप तक पहुंच जाएं। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हर मूवीज़ में हीरो और हीरोइन होते हैं, उसी तरह इस कहानी के जो हीरो हैं मिस्टर ओरियल हैं और हीरोइन जो है मैडम ओरियल है। यह मैडम ओरियल नाम की एक अमीर स्त्री की कहानी है। वह प्रत्येक पैसे की ठीक कीमत जानती थी। वह अपना धन बढ़ाने में विश्वास करती थी। उसकी नौकरानी उससे अधिक पैसे प्राप्त नहीं कर सकती थी। उसके पति को उससे जेब खर्च प्राप्त करने में बड़ी कठिनाई होती थी। दंपति काफ़ी अमीर थे, उनका कोई बच्चा नहीं था। श्रीमती ओरियल अनावश्यक चीज़ों पर पैसे खर्च करने की इच्छुक नहीं थी। उसके पति को उसके कंजूस स्वभाव के कारण बहुत कठिनाइयाँ होती थी, जिसके लिए वह बड़बड़ाता था। मिस्टर ओरियल वॉर ऑफिस में मुख्य क्लर्क का काम करता था। वह अपनी पत्नी की इच्छा के अनुसार अपना धन बढ़ाने के लिए काम करता था। दो वर्ष से वह फटा हुआ छाता लेकर दफ्तर जा रहा था। उसके साथी कर्मचारी उसका मजाक उड़ाते थे। वह अधिक देर तक उनके मजाक सहन नहीं कर सका। श्रीमती ओरियल ने विज्ञापन के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक छाता एट फ्रैंक्स खर्च करके लिया था। दूसरे क्लर्क इस छाते को देखकर पहले की अपेक्षा और ज़ोर से हंसते थे। ये एक घटिया सौदा सिद्ध हुआ। तीन महीने में ही वह छाता फट गया। मिस्टर ओरियल ने अपनी पत्नी को नए रेशम के छाते के लिए ट्वेंटी फ्रैंक्स खर्च करने का आदेश दिया। उसने एटीन फ्रैंक्स का एक छाता खरीदा। ये एक नया छाता दफ्तर में हिट सिद्ध हुआ। जब उसका पति दफ्तर से वापस आया, उसकी पत्नी ने नए छाते का निरीक्षण किया। उसे छाते के मध्य में गोल छेद दिखाई दिया। ये सिगार के सिरे से जला हुआ था। उसने अपनी पति को छाता खराब करने के लिए बुरा भला कहा। उसने उस पर असावधान होने का दोष लगाया। उसने पुराने छाते से रेशम का टुकड़ा लेकर छेद की मरम्मत की। अगले दिन मिस्टर ओरियल दफ्तर से वापस आया। श्रीमती ओरियल ने छाता उसके हाथ से लिया। उसने देखा सारे छाते में छोटे छोटे छेद थे। वह जला हुआ था। शायद पाइप की राख रेशम के छाते के कवर पर खाली कर दी गई हो। छाता नष्ट हो गया था। उसने फिर अपने पति को गालियां दी। उसने अपनी पत्नी को बताया कि किसी ने दफ्तर में ईर्ष्या या बदले की भावना से छाता जला दिया था। इतने में एक मेहमान रात के खाने पर आया। मामला मेहमान के सामने रखा गया।
मैडम ओरियल ने सख्ती से कहा कि वह एक नौकर का छाता अपने पति के लिए खरीदेगी। उसके पति ने बताया कि वह नौकर का छाता लेकर दफ्तर नहीं जाएगा। मेहमान ने राय दी कि उन्हें एट फ्रैंक्स से छाते को दोबारा कवर चढ़ा लेना चाहिए। श्रीमती ओरियल ने पहले ही इस पर एटीन फ्रैंक्स खर्च किए थे। उसके लिए इसकी मरम्मत पर एट फ्रैंक्स खर्च करना कठिन था। मेहमान ने राय दी कि उन्हें जले हुए छाते का इंश्योरेंस कंपनी से मुआवजा लेना चाहिए। मिसिस ओरियल ने कार्यवाही करने का निर्णय लिया। वह चाहती थी कि छाते की मरम्मत ना हो सके, इसलिए उसने बहुत बड़ा छेद कर दिया। उसने बाकी रेशम को तय कर दिया। वह फायर इंश्योरेंस कंपनी के दफ्तर गई। वह दुर्घटना विभाग में गई। दुर्घटना विभाग का मैनेजर किसी और ग्राहक के साथ दूसरे मामले पर तर्क करने में व्यस्त था। उसने मैनेजर को जला हुआ छाता दिखाया। यह उसे ट्वेंटी फ्रैंक्स में पड़ा था। उसने मैनेजर को बताया कि उसने इंश्योरेंस कंपनी से इंश्योरेंस पॉलिसी ली थी। वह उस जले हुए छाते का मुआवजा चाहती थी। उसने ये भी कहा कि वह कंपनी से जले हुए छाते पर दोबारा कवर चढ़ाना चाहती थी। मैनेजर परेशान हो गया। उसने कहा कि कंपनी छातों का काम नहीं करती, इसलिए वह इस छाते की मरम्मत नहीं कर सकती। मैडम ओरियल ने मैनेजर को बताया कि वह इसकी मरम्मत करवा लेगी यदि कंपनी बिल दे दे। मैनेजर ने मैडम ओरियल को बताया कि वे ऐसी छोटी दुर्घटनाओं का मुआवजा नहीं देते। इंश्योरेंस कंपनी से झाड़ू, रुमाल, दस्ताने और पुराने स्लीपरों को दोबारा प्राप्त करने की आशा नहीं करनी जानी चाहिए। मिसिज ओरियल ने कहा कि पिछले दिसंबर को उनकी चिमनी को आग लग गई थी। उसकी मरम्मत में 500 फ्रैंक्स खर्च हुए थे। उसके पति ने किसी मुआवजे के लिए कंपनी को नहीं कहा। मैनेजर को आश्चर्य हुआ कि पति ने 500 फ्रैंक्स के मुआवजे का दावा नहीं किया और पत्नी पाँच छः फ्रैंक्स का दावा कर रही है। मिसिज ओरियल ने कहा कि 500 फ्रैंक्स मिस्टर ओरियल की चिंता थी और 18 फ्रैंक्स उसके पर्स से निकले थे। मैनेजर ने महसूस किया कि मुआवजा दिए बिना स्त्री को भेज देना उसके लिए आसान नहीं था। उसने उससे पूछा कि वह वर्णन करे कि दुर्घटना कैसे हुई। मिसिज ओरियल ने कहा कि पहले दिन उसने छाता स्टैंड पर रखा था। स्टैंड के ऊपर मोमबत्तियाँ और दियासलाई का डिब्बा था। दियासलाई मतलब माचिस का डिब्बा। उसने दियासलाई की तीन तीलियों से मोमबत्ती जलाने में असफल हो गई और तीसरी पर मोमबत्ती जल गई। तब वह सो गई। पौने घंटे बाद उसने जलने की दुर्गंध आई। उसने देखा कि वह उसका छाता था जो जल रहा था। एक तीली छाते की त्यों गिर गई थी। मैनेजर को बाहर निकालने का कोई रास्ता नहीं दिखा। वह स्त्री को छाते पर दोबारा कवर चढ़ाने की कीमत देने के लिए मान गया। उसे बढ़िया रेशम का कवर चढ़ाने का निर्देश दिया गया। इंश्योरेंस कंपनी के कैशियर को मिसेज ओरियल द्वारा मुरम्मत का बिल प्रस्तुत होने पर पैसे देने पड़े। आगे इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो करते हैं। पहला question, theme of the story The Umbrella. दूसरा question, write a character sketch on Madame Oriel. और तीसरा question, write a character sketch on Monsieur Oriel. चौथा question, why was it difficult for Monsieur Oriel to get pocket money. अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर चाहिए और एक्सप्लेनेशन भी, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।